नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे कार्यक्रम संजीवनी में। आपके साथ मैं हूँ सोनाली शर्मा। दर्शकों, बात गर्भावस्था की की जाए तो गर्भावस्था एक महिला के जीवन में एक बेहद खास और एक अनूठा एहसास लेकर आती है। ऐसे में गर्भावस्था के दौरान एक महिला के जीवन में कई उतार चढ़ाव भी आते हैं, कई तरह की शारीरिक और मानसिक चुनौतियों से भी महिला को इस दौरान गुजरना पड़ता है। लेकिन आज अपने इस कार्यक्रम के जरिए हम जानेंगे कि किस प्रकार आयुर्वेद की गर्भिणी परिचर्या में महिला को गर्भावस्था में किस तरह से उसका रहन-सहन होना चाहिए, आहार विहार होना चाहिए, गतिविधियां होनी चाहिए, इसको लेकर क्या कुछ जानकारी दी गई है। साथ ही हम ये भी जानेंगे दर्शकों कि गर्भिणी परिचर्या क्या है और किस तरह से गर्भावस्था को इस, इस, इस बेहद सुखद नौ महीनों को बांटा गया है गर्भिणी परिचर्या में। और ये भी जानने के प्रयास करेंगे कि प्रसव और उसके बाद जो शिशु का जब जन्म होता है तो ख्याल वहाँ पर माँ और बच्चे का कैसे रखना चाहिए। और दर्शकों, इस विषय पर बात करने के लिए बेहद खास मेहमान हमारे साथ स्टूडियो में उपस्थित हैं। हमारे साथ आयुर्वेदिक स्त्री एवं प्रसूति रोग विशेषज्ञ डॉ. अंजना टाक जी हैं। तो चलिए सबसे पहले उनका स्वागत करते हैं। डॉक्टर अंजना, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम में।
बहुत बहुत धन्यवाद सोनाली जी, मुझे इस कार्यक्रम में आमंत्रित करने के लिए।
तो जिस तरह से आज हम बात करने वाले हैं गर्भिणी परिचर्या को लेकर, सबसे पहले जानना चाहेंगे कि आयुर्वेद में गर्भिणी परिचर्या को किस तरह से परिभाषित किया गया है, ये क्यों इतनी अहम है और महिलाओं को गर्भावस्था के दौरान क्यों इसका पालन करना चाहिए?
देखिए, अगर हम महिलाओं की बात करें तो पूरे जीवन काल में वो बहुत अलग-अलग दौरों से गुजरती है। जैसे पहले बचपन होता है, फिर किशोरावस्था, उसका यौ-, यौवन अवस्था होती है और उसका प्रेगनेंसी। और अगर मैं ये कहना गलत नहीं होगा कि जो गर्भावस्था है ये एक स्त्री के जो जीवन काल का सबसे महत्वपूर्ण अंग होता है, क्योंकि इस टाइम पे बहुत सारे शरीर में बदलाव आ रहे होते हैं, चाहे वो रच-, रचनात्मक दृष्टि से कहें, चाहे वो क्रियात्मक दृष्टि से कहें। तो इन सब चेंजेस को अकोमोडेट करने के लिए हमारे आयुर्वेद में आ, क्या खाना चाहिए, आहार किस तरीके का होना चाहिए, किस तरह का विहार होना चाहिए, डूज एंड डोंट्स बताए गए हैं, किस तरह के इमोशंस या थॉट्स को गर्भिणी को रखना चाहिए, मतलब कि विचार कैसे होने चाहिए और इस खास अवस्था में क्या दवाएं लेनी चाहिए, तो ये सब बताया गया है। इन सब के कॉम्बिनेशन को ही गर्भ, जो गर्भिणी परिचर्या है वो कहा जाता है। ये एक सामान्य रूप से एक नॉर्मल प्रेगनेंसी के लिए कहा गया है। हाँ, अगर एज के अकॉर्डिंग, सीज़न के अकॉर्डिंग या फिर बॉडी टाइप के अकॉर्डिंग थोड़ी बहुत स्लाइट मॉडिफिकेशन इसमें होती है।
बिल्कुल। आ, तो आपने बहुत अच्छे से समझाया हमारे दर्शकों को कि गर्भिणी परिचर्या आखिर क्या है और उसमें किस तरह से जानकारी दी गई। लेकिन सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले हम जानना चाहेंगे कि एक महिला के लिए गर्भ धारण करने की सही उम्र क्या है, वो कौन सा सही समय होता है जब उसे गर्भ धारण के लिए सोचना चाहिए और इस प्रोसेस के लिए आगे बढ़ना चाहिए?
देखिए, अगर हम आयुर्वेद के हिसाब से बोले तो कोई भी ऐसी एक ख़ास उम्र जो है वो परिभाषित नहीं की गई है, बट बहुत सारी स्टडीज़ इसके बारे में हुई है। देखो, ऑप्टिमल एज अगर हम ओवरी की हेल्थ के अकॉर्डिंगली बोले तो वो 22 साल है और 22 साल में ओवरी बिल्कुल हेल्दी ओवम जो है वो प्रोड्यूस कर रही होती है, उसको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती, ओवम की जो हेल्थ है वो बहुत अच्छी होती है। बट आजकल आप सब जानते हैं कि सभी महिलाएँ जो है वो वर्किंग हैं, तो ये इतनी एज में अभी जो कंसेप्शन जो है वो पॉसिबल नहीं होती। बट फिर भी एक ब्रॉडली अगर मैं बोलूँ तो पहली प्रेगनेंसी जो है ना वो अगर कोई वर्किंग भी है तो 30 साल की एज से पहले जो है वो ज़रूर कर लेनी चाहिए और 35 से पहले कोशिश करनी चाहिए कि एक बार फैमिली जो है वो कंप्लीट हो जाए, क्योंकि जैसे जैसे उम्र बढ़ती है, जैसे 35 की एज आप क्रॉस कर लेते हो तो एक तो ओवरी का रिजर्व कम होना शुरू हो जाता है ना। आजकल बहुत सारे पेशेंट्स आते हैं जिनका ए एम एच लेवल लो होता है, उनको कंसेप्शन में भी दिक्कत आती है और अगर कंसेप्शन होती भी है तो कुछ मालफॉर्मेशंस के चांसेस, कुछ क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटीज़ के चांसेस उसमें ज़्यादा होते हैं। तो मेरी यही सलाह रहेगी कि फर्स्ट प्रेगनेंसी 30 से पहले और अगर फैमिली कंप्लीट करनी है तो 35 की एज से पहले हर हाल में कर लेना चाहिए।
बिल्कुल। अ, बढ़ते हैं आगे। अ, किस तरह से अगर गर्भिणी परिचर्या की बात की जाए तो क्या इन नौ महीनों को उसमें बांटा गया है महीनों के वार, क्या इसको लेकर कोई जानकारी?
अ, बिल्कुल जी, जैसे अ, सब जानते हैं कि जो गर्भावस्था है वो 9 महीने की होती है, बट अगर हम मेडिकल टर्मिनोलॉजी में बात करें तो इसको सिम्टम्स के अकॉर्डिंग और अगर साइंस के अकॉर्डिंग हम बांटें तो 3 ट्राइमेस्टर्स में, 3 तिमाहियों में इसको हम बांटते हैं। पहली तिमाही जब यूपीटी पॉजिटिव आता है, दैट मीन्स कि जब उस गर्भिणी को, मतलब उस लेडी को ये पता चलता है कि वो गर्भावस्था में एंटर कर चुकी है, तो यूपीटी के जब वो पॉजिटिव आने के पहले दिन से लेके पहले 3 महीने, मतलब कि 12 हफ्ते तक का जो समय है वो पहला तिमाही या फिर हम उसको फर्स्ट ट्राइमेस्टर बोल सकते हैं। अगले 3 महीने, दैट मीन्स कि 13 हफ्ते से लेके 28 हफ्ते तक का जो टाइम है वो द्वितीय तिमाही हम उसको बोलते हैं। और 28 हफ्ते के बाद से लेके जब तक डिलीवरी नहीं हो जाती, जो कि आमतौर पे 37 से 40 हफ्ते के बीच में होती है, उसको हम तृतीय तिमाही या फिर हम थर्ड ट्राइमेस्टर बोल सकते हैं।
बिल्कुल। अ, तो एक एक करके हम इन ट्राइमेस्टर्स पर, इन तिमाहियों पर बातचीत करेंगे।
बिल्कुल।
अ, लेकिन डॉक्टर अंजना ये भी जानना चाहेंगे अ, कि जो महिलाएं गर्भ धारण करने का प्रयास कर रही हैं, क्या गर्भिणी परिचर्या में इसको लेकर भी जानकारी दी गई है जो इस प्रोसेस में आना चाहती हैं उनको अपने शरीर को किस तरह से तैयार करना चाहिए?
देखिए सोनाली जी, बहुत ही महत्वपूर्ण आपने क्वेश्चन किया है, अ, क्योंकि देखिए इसको हम प्री कंसेप्शनल केयर बोलते हैं।
आयुर्वेद के अकॉर्डिंग ना प्रेगनेंसी हमेशा प्लान्ड होनी चाहिए, है ना। एक बार ऐसा नहीं कि प्रेगनेंसी हो गई तो उसके बाद नौ महीने की जो परिचर्या बताई है, प्रेगनेंसी से पहले बॉडी को किस तरीके से शारीरिक और मानसिक रूप से हमें तैयार करना है उसके बारे में बहुत ही डिटेल चीज़ जो बताई गई है। जैसे अभी मैंने बात की कि आजकल जो प्रेगनेंसी की जो एज है वो बढ़ती जा रही है, जो लाइफस्टाइल है बहुत ही हेक्टिक हो गया है, स्ट्रेस बहुत ज़्यादा है और बहुत सारे कपल्स में कई तरीके की एडिक्शंस होती हैं, जैसे चाहे वो अल्कोहल की बात करें, चाहे स्मोकिंग है, इवन चाय या कॉफ़ी की एडिक्शन। तो अगर इसी बॉडी की कंडीशन में ही अगर प्रेगनेंसी होती है तो बहुत तरीके की कॉम्प्लिकेशंस आगे आ सकती हैं। जैसे कि अगर हम मदर की बात करें तो प्रीमेच्योर जो डिलीवरीज होती हैं, अबॉर्शंस हो सकते हैं और मदर को आगे चल के हाइपरटेंशन या डायबिटीज़ इस तरीके की प्रॉब्लम्स होती हैं। और अगर बच्चे की बात करें तो बच्चे की भी ग्रोथ कई बार रिस्ट्रिक्टेड रहती है, जिसको हम आईयूजीआर बोलते हैं, या कई बार कई तरीके के जन्मजात विकार भी होते हैं। तो बेटर यही रहता है कि कंसेप्शन से पहले हमें अपनी बॉडी को प्रिपेयर करना है। तो इसके लिए आयुर्वेद में बहुत ही डिटेल्ड जो रेजिमेन है वो बताई गई है। मेल और फीमेल दोनों के लिए अलग-अलग बताया है, तो पर्टिकुलर टाइप का आहार विहार बताया गया है और साथ में ही कुछ पंचकर्म की थेरेपीज़ जैसे कि बस्ती है ना, ये बताई गई हैं। बेसिकली इसका मोटो है बॉडी को प्यूरिफाई करना। प्यूरिफिकेशन जो मैं अभी आपको पंचकर्म का की बात कर रही हूँ, ये बेसिकली शोधन कर्म होते हैं जो कि ना सिर्फ इंटरनली बॉडी को टॉक्सिन्स को रिमूव करते हैं, सिर्फ उसको प्योरीफाई करते हैं, बल्कि इनका एक्शन बहुत डीप सीटेड होता है। डीप सीटेड का मतलब यह है कि ये गैमीट हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं। मेल्स की बात करें तो स्पर्म्स और फीमेल्स की बात करें तो ओवम, क्योंकि अगर गैमीट्स हेल्दी होंगे तभी वो आगे चल के एक हेल्दी प्रोजेनी जो है वो बना सकते हैं। तो इसीलिए पहले से ही प्रिपरेशन बहुत ज़रूरी है। बहुत सारे कुछ रिचुअल्स बताए गए हैं, डाइट और पंचकर्म, इन सब का कॉम्बिनेशन होने के बाद बॉडी जब अच्छे से प्यूरिफाई होगी तभी हमें कंसेप्शन के लिए ट्राई करना चाहिए।
बिल्कुल, और डाइट की यहाँ पर आपने बात की है, तो किस तरह की डाइट यहाँ पर अगर कोई प्लानिंग की ओर बढ़ रहा है तो किस तरह की डाइट और कितने महीने पहले से इस तरह का जो जीवन शैली है उसकी शुरुआत करनी चाहिए?
देखिए, कायदे से तो कम से कम छः महीने पहले से हमें इस बारे में जो है वो तैयारी अपनी स्टार्ट कर देनी चाहिए, बट मिनिमम टू मंथ्स। जिस तरीके से अगर हम एलोपैथ की बात करें फॉलिक एसिड पहले से देना शुरू करते हैं, तो उसी तरीके से एक हेल्दी लाइफस्टाइल जो है वो हमें इस टाइम पे अपनाना चाहिए। मेल्स की अगर हम बात करें तो उसमें जैसे माश की दाल है, इस तरह की कुछ चीज़ें बताई हैं। फीमेल्स की बात करें तो ऑयल, दूध है, घी है, है ना, इस तरह के कुछ सप्लीमेंट्स हैं जो हमें इस टाइम पे लेने चाहिए। तो ऑलमोस्ट मतलब छः महीने तक हमें इस चीज़ को शुरू कर देना चाहिए।
बिल्कुल। डॉक्टर साहब, अब तिमाही की ओर बढ़ते हैं और पहली तिमाही जिस तरह से आपने बताया कि पहले तीन महीने कितने महत्वपूर्ण एक महिला के लिए होते हैं गर्भ धारण करने के बाद, और इन तीन महीनों में किस तरह का आहार विहार एक महिला को अपनाना चाहिए?
देखिए, इस तीनों ट्राइमेस्टर्स में जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर है ना, ये सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट जो तिमाही है वो होती है। वो इसलिए क्योंकि इस टाइम पे ही भ्रूण का जो विकास है वो स्टार्ट होता है। मतलब दो सेल्स मिलते हैं और उससे एक जाइगोट फॉर्म होता है और उसी से ही बढ़ते बढ़ते एम्ब्रियो और जो फीटस है वो आगे डेवलप होता है। ये वो फेज़ है जिसमें सेल्स बहुत ज़्यादा मल्टीप्लाई करते हैं और ग्रो करते हैं। जितने भी ऑर्गन्स हैं वो डेवलप करते हैं, जितनी भी प्रणालियाँ हैं अंदर, जितने भी हमारी जो सिस्टम्स हैं वो डेवलप होते हैं। मतलब ये हम कह सकते हैं कि जो बच्चे की बेसिक बनावट है ना, वो इन तीन महीनों में ही डिसाइड होती है। बाकी के ट्राइमेस्टर्स में सिर्फ वो अपने साइज़ में बढ़ते हैं, मतलब उसकी बनावट क्या होगी, उसकी स्ट्रक्चर क्या होगी, वो जो डिसाइडिंग फैक्टर है वो ये तीन तिमाहियाँ ही हैं, जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर वो ही है। और इस टाइम की अगर हम बात करें तो एक तो जैसे नया नया टेस्ट अभी पॉजिटिव आया होता है, एनजाइटी भी रहती है फीमेल्स में, कई लोग कन्फ्यूजन में रहते हैं और कई बार समझ नहीं आ रहा होता है कि क्या करना है क्या नहीं करना है। और कई बार जो सलाह देने वाले होते हैं वो और ज़्यादा इंटरनेट की नॉलेज दे के कई बार कंफ्यूज कर देते हैं। तो आ, मेरी यही सलाह रहेगी कि सबसे पहले तो जैसे ही टेस्ट पॉजिटिव आता है तो पहला काम ये करना है कि अपने जो डॉक्टर को कंसल्ट करना है, घबराना नहीं है और जो भी लक्षण है वो खुल के अपने डॉक्टर के सामने जो है वो बताने, किसी भी चीज़ को छुपाना नहीं है। और जितने भी टेस्ट, अगर जैसे हम एएनसी प्रोफाइल की बात करें, रेगुलर चेकअप्स इस टाइम पे इंपॉर्टेंट होते हैं। बहुत सारे सिम्टम्स इस टाइम पे बॉडी में नए अपीयर होते हैं, है ना, जो पहले नहीं हो रहे होते, जैसे कि ब्रेस्ट में टेंडरनेस हो सकती है, कुछ पिगमेंटेशन का इशू हो सकता है, यूरिन बार बार जाना पड़ सकता है, शरीर में भारीपन है, थकावट है, वो हो सकती है। इनमें से कुछ तो फिजियोलॉजिकल है, मतलब कि जो कि प्रेगनेंसी में आमतौर पर होते भी हैं, है ना, बट इनको ना इग्नोर भी नहीं करना और बहुत ज़्यादा इनसे घबराना भी नहीं है। इसलिए रेगुलर चेकअप्स इस टाइम पे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
बिल्कुल। और खान-पान का इस अवस्था में, इस पहली तिमाही में किस तरह से देखभाल करनी चाहिए? खाने को लेकर किन चीज़ों को ज़्यादा सेवन उनका बढ़ाना चाहिए और किन चीज़ों से परहेज करना चाहिए?
देखिए, ये खान पान बहुत ही इंपॉर्टेंट है और अगर हम गर्भिणी परिचर्या की बात करें तो आहार सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल इसमें प्ले करता है। और अगर हम आयुर्वेद की बात करें, आहार को महाभैषज्य बोला गया है। महाभैषज्य मतलब कि आ, कोई भी मेडिसिन से बढ़ के आहार है। अगर आप हेल्दी डाइट लेते हो तो आपको आगे चल के फ्यूचर में आ, जो मेडिसिन है उसकी इवन ज़रूरत भी नहीं पड़ती। और अगर हम सभी संहिताओं को देख लें तो उसमें ये बोला गया है कि इस टाइम पे पर्टिकुलरली अगर मैं आयुर्वेदिक टर्मिनोलॉजी में बात करूं तो मधुर, शीत और द्रव पदार्थों का सेवन करने के लिए बोला है। मधुर मीन्स ना कि सिर्फ टेस्ट में मधुर, बल्कि जो कि मधुर रस वाली औषधियाँ होती हैं उनका प्रयोग बताया गया है। शीत मतलब कि ठंडी तासीर वाली चीज़ें इसमें लेनी चाहिए और लिक्विड इनटेक इसमें अच्छा रखना चाहिए। दूध का पर्टिकुलरली इसमें प्रयोग जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंटली बताया गया है।
बिल्कुल। शुरुआत के जो समय होता है, ये तीन महीने होते हैं, उस वक्त एक महिला को अपनी गतिविधियों पर किस तरह से काम करना चाहिए? क्या कामकाज में उसको अपना ज़्यादा समय व्यतीत करना चाहिए, चलने फिरने में योग का क्या महत्व होता है इन शुरुआती तीन महीनों में?
देखिए अगर हम नॉर्मल रूटीन एक्टिविटीज़ की बात करें तो वो तो जो फीमेल है वो नॉर्मली उसको कंटिन्यू कर सकती है। हाँ, अगर कोई फीमेल गर्भावस्था से पहले ही एक्सरसाइज कर रही है तो उसको अब अंडर सुपरविजन माइल्ड जो एक्सरसाइज है वो रिकमेंडेड है। बट नई एक्सरसाइज कोई भी इस टाइम पे जैसे जॉगिंग है, एरोबिक्स है या फिर कोई कार्डियो कर रहा है तो वो इस टाइम पे कॉन्ट्राइंडिकेटेड है, वो नहीं करना चाहिए। और इस टाइम पे सबसे अच्छा इंपॉर्टेंट जो सेफेस्ट माना जाता है वो है वॉकिंग। मतलब जो सैर है वो 20 मिनट से लेके 30 मिनट मीन्स आधा घंटे तक जो वॉक है वो ब्रिस्क वॉक नहीं, बिल्कुल ही जेंटल जो है वो वॉक कर सकते हैं। और बहुत सारी कंडीशंस में जैसे अगर स्विमिंग है, स्विमिंग को, को भी किसी हद तक हम सेफ़ मानते हैं इसमें। और योग का तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। योग देखिए बेसिकली क्या है कि माइंड बॉडी एक्टिविटी है, मतलब योग में कुछ शारीरिक क्रियाएं बताई गई हैं और कुछ मानसिक क्रियाएं भी बताई गई हैं। तो ये एक स्ट्रेस बस्टर की तरह भी काम करता है। जब हम योग को अपनाते हैं, स्पेशली अगर हम प्राणायाम करते हैं, तो बॉडी में ऑक्सीजनेशन बहुत अच्छी होती है। ऑक्सीजनेशन का मतलब है कि जो ब्लड है उसमें ऑक्सीजन बहुत अच्छे से फ्लो करती है, वो अच्छे से टिश्यूज़ तक जाती है और जो भी अंदर की गतिविधियां हैं, सेलुलर लेवल पे जो गतिविधियां हो रही है वो बहुत ही अच्छी होती हैं। तो इस टाइम पे योग का डेफिनेटली बहुत महत्व है। बट हाँ, ये मैं बार बार बोलना चाहूँगी कि योग को कभी भी टीवी से देख के या कोई भी आ, किसी लिटरेचर को पढ़ के गर्भावस्था में पर्टिकुलरली स्टार्ट नहीं करना चाहिए, किसी की सुपरविजन में ही इसको जो है वो स्टार्ट करना है।
बिल्कुल। डॉक्टर अंजना, कई केसेस में ये भी देखा है कि जो शुरुआती तीन महीने होते हैं वहाँ पर महिला को काफ़ी प्रकार के खाने से, भोजन से गंध आती है, जी बहुत मिचलाता है, उल्टी की समस्या होती है। तो शुरुआती महीनों में ये क्यों होता है और आयुर्वेद के जरिए इस पर किस तरह से हम नियंत्रण कर सकते हैं?
आ, बिल्कुल, ये जो आप जी मिचलाने उल्टी की बात करें, ये एक आमतौर पे तो मैक्सिमम फीमेल्स में पाया जाने वाला एक लक्षण होता है, किसी को कम किसी को ज़्यादा। इसका अगर हम इसके कारण की बात करें तो बेसिक कारण ये है कि इस टाइम पे बहुत सारे हार्मोन जो है ना वो शरीर में सर्कुलेट हो रहे होते हैं। कुछ प्रीवियस हार्मोन जैसे ईस्ट्रोजन है उसका लेवल बढ़ रहा होता है, कुछ नए हार्मोन इस टाइम पे बॉडी में सर्कुलेट होते हैं और इवन कुछ इस तरह के हार्मोन है कि जो कि गैस्ट्रिक एम्प्टिंग को रोकते हैं। मतलब कि जो खाना हम खाते हैं जो हमारे स्टमक में रहता है वो एक पर्टिकुलर टाइम पे आगे की तरफ मूव होता है, बट इस टाइम पे कुछ ऐसे हार्मोनल चेंजेस होते हैं कि वो खाना वहीं पे काफ़ी देर तक पड़ा रहता है, तो इस वजह से भी इस तरह की प्रॉब्लम जो है वो होती है। और डेफिनेटली आयुर्वेद में इसका बहुत अच्छी इसकी रोकथाम हम कर सकते हैं। और सबसे मेन जो इम्पोर्टेंट बात है इसमें कि हमें स्मॉल फ्रिक्वेंट मील्स लेने चाहिए। कहने का मतलब यह है कि हमें थोड़ा-थोड़ा पर बार-बार जो है वो खाना खाना चाहिए, एक ही बार में पेट भर के खाना हमें नहीं लेना चाहिए। बहुत लंबे टाइम तक हमें भूखा नहीं रहना चाहिए, क्योंकि आमतौर पे कई फीमेल्स होते हैं कि सुबह उठे, सपोज़ कि सात बजे वो उठ रही हैं और वो ब्रेकफास्ट कर रही हैं दस या ग्यारह बजे। इस तरह की जो बात है इससे बचना चाहिए। इसके अलावा कुछ घरेलू नुस्खे मैं बोल सकती हूँ। आयुर्वेद के योग तो अलग हैं, बट ये कुछ घरेलू उपाय हम इसको बोल सकते हैं, ये आप कर सकते हैं। जैसे कि हर घर में इलायची होती है, है ना, तो स्पेशली जो बड़ी इलायची होती है, इसके अगर आप बीज निकाल के तवे में हल्के से रोस्ट करके उसका पाउडर बना के अगर आप मुंह में रखते हैं तो वो बहुत अच्छा इसकी रोकथाम में कारगर जो है वो सिद्ध होता है। अदरक का पीस आप थोड़े से सेंधा नमक के साथ मुंह में रख सकते हैं। कड़ी पत्ता ऑलमोस्ट हर घर में अवेलेबल होता है। पाँच पाँच से सात पत्ते का अगर आप थोड़ा सा पानी डाल के उसको मिक्सी में डाल के उसको छान के अगर आप लेते हैं तो ये भी अच्छा एक काम करता है। सूखा धनिया हर घर में मसाले की तरह यूज़ होता है, इसका भी इसको थोड़ा सा छान मतलब पीस के इसको पानी में डाल के ना थोड़ा सोक करके अगर इसका पानी खाली पेट सुबह लिया जाता है तो ये भी इफ़ेक्टिव है। इसके अलावा जैसे नारियल की गरी है या फिर कोकोनट वाटर है तो वो भी इसकी रोकथाम में अच्छा रहता है।
बिल्कुल। तो बहुत महत्वपूर्ण यहाँ पर आपने जानकारी दी और ये बेहद आम समस्याएं होती हैं शुरुआती तीन महीने में।
हम्म।
अब बात तीन से छः महीने की करते हैं, यानी कि दूसरी तिमाही की अगर यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर एक महिला के शरीर में किस तरह के अब बदलाव देखने को मिलते हैं?
देखिए, जो दूसरी तिमाही है ये एक बड़ा ही सूदिंग पीरियड होता है आमतौर पे फीमेल्स के लिए, क्योंकि पहली तिमाही में बहुत सारे नए लक्षण, जैसे मैंने बोला उल्टी है या बेचैनी रहती है, उसको भारीपन रहता है, ये सारे लक्षण आमतौर पे सेकेंड ट्राइमेस्टर के शुरू होने पे, that means कि जैसे ही जो गर्भिणी है वो चौथे महीने में एंटर करती है, आमतौर पे सिम्टम्स सबसाइड कर जाते हैं। इस टाइम पे बॉडी के जो जो फीटस की अगर हम बात करें तो उसके अंग और ज़्यादा विकसित होने शुरू होते हैं और जो विजिबल चेंजेस है ना वो गर्भिणी में इस टाइम पे आने शुरू होते हैं। उसका वेट गेन होगा। पहले तीन महीने में आमतौर पे तो पेशेंट्स आके ये बोलते हैं कि हमारा तो वेट बढ़ा ही नहीं है ना, तो वो बहुत ही निग्लिजिबल वेट गेन होता है। बट मेनली अब इस टाइम पे आके जो है वो वेट गेन होना शुरू होता है, विजिबली उसकी जो एब्डोमेन की गर्थ है वो बढ़नी शुरू हो जाती है, आ, कुछ स्किन के चेंजेस आने शुरू होते हैं, जैसे स्पेशली चीक्स पे आ, जो झाइयाँ जिसको हम बोलते हैं क्लोएज्मा वो अपीयर होते हैं, पेट पे स्ट्रेच मार्क्स आते हैं, तो इस तरह के लक्षण इस टाइम पे अपीयर होते हैं।
बिल्कुल, तो यहाँ पर इस यानी कि दूसरी तिमाही पे, यहाँ पे पहली तिमाही के अनुसार भोजन में अब क्या बदलाव करना चाहिए, क्योंकि अब धीरे-धीरे हम एक हाफ वे प्रेगनेंसी हो जाता है, तो यहाँ पर अब भोजन में किस तरह के बदलाव देखने को मिलते हैं?
देखिए, भोजन में जो पहले जैसे मैंने डाइट बताई, अब उससे थोड़ी सी इसमें जो है वो एक्स्ट्रा चीज़ें जो है वो बताई गई हैं। स्पेशली फोर्थ मंथ में आयुर्वेद के अनुसार नवनीत मतलब कि मक्खन का प्रयोग बहुत ही इम्पॉर्टेंट बताया गया है। और जैसे फिफ्थ और सिक्स मास की बात करें तो फिफ्थ मंथ मंथ में बोला है कि बच्चे का मन प्रतिबुद्धितर होता है, मतलब उसका मन इस टाइम पे डेवलप हो रहा होता है, तो इस टाइम पे बहुत पॉजिटिव एक्टिविटीज़ में अपने आप को इन्वॉल्व रखने की ज़रूरत होती है, पॉजिटिव लिटरेचर पढ़ने की ज़रूरत है, पॉजिटिव जो अच्छा म्यूज़िक है वो दे इसमें सुनना चाहिए। और षष्ठे बुद्धि, मतलब कि जो बच्चे की बुद्धि का विकास है ना, वो इस टाइम पे सिक्स मंथ में होता है। तो कुछ ऐसी आयुर्वेदिक औषधियाँ और कुछ ऐसी जो ड्रग्स है वो बताई गई हैं जो हमें रूटीन में अपने आ, सेवन में जो है वो लानी चाहिए, सो that कि जो अंदर पलने वाला जो शिशु है उसकी वो इंटेलेक्चुअली भी वो बहुत अच्छा ग्रो करे।
यानी कि आहार के साथ-साथ हमें ये तमाम चीज़ें भी अपनी दिनचर्या में शामिल करनी चाहिए ताकि बच्चे का जो ओवरऑल विकास कहीं न कहीं वो शुरू हो चुके।
बिल्कुल। बिल्कुल।
यहाँ पर गतिविधियों की बात करेंगे। शुरुआत में शायद योग और एक्सरसाइज हमें बहुत ज़्यादा नहीं करनी चाहिए, पराम परामर्श के साथ करनी चाहिए। लेकिन जब हम चौथे तीसरे महीने से छठे महीने की ओर जाते हैं तो अब क्योंकि शरीर में जो पुराने जो जो सिम्टम्स थे जो नए वो अब कम हो चुके हैं, तो यहाँ पर अब जब वेट भी बढ़ रहा है धीरे-धीरे तो किस तरह की गतिविधियाँ अब अब शामिल करनी चाहिए अपनी हर रोज़ की दिनचर्या में?
देखिए, यहाँ पे योग बहुत ही इंपॉर्टेंट भूमिका निभाता है। इस टाइम पे कुछ आसन है जो गर्भिणी बहुत इजीली इस टाइम पे कर सकती है, जैसे कि ताड़ आसन है, अर्ध ताड़ासन है, इसके अलावा वज्रासन है, तितली आसन आपने बटरफ्लाई पोज जो सुना होगा, मार्जार आसन है।
हम्म।
इस तरह के आसन हमें इस टाइम पे हम स्पेशली गर्भिणी को रिकमेंड करते हैं। और एक चीज़ मैं ज़रूर कहना चाहूँगी कि जो योग है ना, इसमें हम तीन चीज़ों को शामिल करते हैं मेनली। एक तो प्राणायाम जिसको हम ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस बोलते हैं, दूसरा इसमें रहते हैं आसन मतलब कि फिजिकल पोजेज, और तीसरा होता है ध्यान, दैट मीन्स की मेडिटेशन। इसमें से जो ध्यान और प्राणायाम है ये थ्रू आउट प्रेगनेंसी आप कर सकते हो। मतलब इसको हम इस तरह से ये नहीं बोल सकते कि पहले ट्राइमेस्टर में नहीं करना है या सेकंड में नहीं करना, ये सेफ़ है। बट हाँ, आसन के ऊपर ज़रूर हमें फोकस करना चाहिए कि पर्टिकुलर ट्राइमेस्टर में कुछ आसन जो है वो कॉन्ट्राइंडिकेटेड माने गए हैं। और इसमें भी हर बॉडी टाइप देखिए अलग होती है, हर बॉडी की जो स्ट्रेचेबल जो उसकी एबिलिटी है वो डिफरेंट है, है ना। तो ऐसा नहीं है कि जब हमारी बॉडी हमें सिग्नल देती है कि इससे ज़्यादा हम नहीं झुक पा रहे, या इस टाइम पे हमें बॉडी में स्टिफनेस आ रही है, या इसको करने से किसी भी तरीके की हमें जो अनईजीनेस हो रही है, तो उस टाइम पे वो हमारी लिमिट है। बॉडी हमें अपनी लिमिट ज़रूर बताती है, तो उस जगह पे हमें उसको रोक देना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं कि मैं किसी को बोलूँ कि पाँच मिनट तक वज्रासन में बैठना है तो वो हर किसी के लिए एप्लीकेबल होगा। तो बॉडी टाइप के अकॉर्डिंग, बॉडी वेट के अकॉर्डिंग जो है वो ये आसन जो है वो अलग हो जाते हैं, इसीलिए सुपरविजन की इसमें बहुत नीड रहती है।
बिल्कुल। तीसरी तिमाही की ओर यहाँ पर बढ़ेंगे और बेहद महत्वपूर्ण ये तीसरी तिमाही होता है। तो यहाँ पर अब महिला के शरीर में और कितने परिवर्तन देखने को मिलते हैं और ख्याल यहाँ पर किस तरह से रखा जाए?
देखिए, ये जो तृतीय तिमाही का टाइम है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। इस टाइम पे जो गर्भस्थ शिशु है वो अपना साइज़ और वेट मैक्सिमम गेन करता है, और इस टाइम पे बच्चे के जो लंग्स है वो मैच्योर होते हैं और बच्चा अपनी डिलीवरी के लिए नॉर्मल पोजीशन में आता है, जिसको हम केफेलिक पोजीशन बोलते हैं, हेड लो पोजीशन बोलते हैं। और इवन 37 वीक्स तक गर्भ इतना ज़्यादा विकसित हो चुका होता है कि अब वो जन्म लेने के लिए बिल्कुल तैयार है, मतलब विदाउट एनी एड अभी वो सर्वाइव कर सकता है। उसको हम बोलते हैं कि अब फीटस जो है वो मेच्योर हो चुका है। और अगर हम शारीरिक चुनौतियों की बात करें तो ये टाइम थोड़ा क्रिटिकल भी होता है। इस टाइम पे जो गर्भिणी है कई तरह के सिम्टम्स फील कर सकती है, जैसे कि उसको पेट में थोड़ा थोड़ा दर्द रह सकता है, उसके पैरों में सूजन आ सकती है, उसको सांस लेने में, बैठने में दिक्कत होती है। वो उसका कारण है कि क्योंकि अभी जो गर्भाशय है उसका साइज़ बहुत बढ़ गया है, वो बिल्कुल अब यहाँ पे पहुँच गया है, डायफ्राम के लेवल पे पहुँच गया है, जिसकी वजह से डायफ्राम को मूव करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है, तो कई बार सांस लेने की दिक्कत इसमें रहती है। और यूट्रस का साइज़ क्योंकि इतना ज़्यादा बढ़ गया है तो वो आसपास वाली स्ट्रक्चर्स पे प्रेशर डालता है, तो पीछे की तरफ प्रेशर डालेगा तो पेशेंट को कई बार कॉन्स्टिपेशन, कब्ज़ की शिकायत हो सकती है। और आगे क्योंकि ब्लैडर है तो ब्लैडर, यूरिनरी ब्लैडर जब इरिटेट होता है तो बार बार यूरिनेट करने की, बार बार पेशाब करने की जो इच्छा है वो इस टाइम पे हो सकती है।
बिल्कुल। तो अब क्योंकि प्रसव अब धीरे-धीरे नज़दीक आता है, तो अब अपनी जो डाइट है, अपने भोजन में क्या वो चीज़ें शामिल करनी चाहिए ताकि जो महिला का शरीर है वो उस वक्त के लिए भी कहीं ना कहीं प्रिपेयर हो सके?
हाँ देखिए, दूध और जो घी की जो मैं बात कर रही हूँ ना, ये पर्टिकुलरली तो पूरे थ्रू आउट प्रेगनेंसी हमें लेने चाहिए। इस टाइम पे स्पेशली जैसे साठी चावल, जिसको हम शाली धान्य बोलते हैं इसमें आयुर्वेद की भाषा में, ये इस टाइम पे बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसकी जो खिचड़ी है इसको खीर के रूप में खा सकते हैं। और कुछ सप्लीमेंट्स है, जैसे अगर हम उत्तराखंड की बात करें तो यहाँ पे जैसे मंडुआ है, झिंगोरा है, ये हम डाइट में ले सकते हैं। और ये पर सीज़न के अकॉर्डिंग, क्योंकि कुछ चीज़ें गर्म होती हैं तो सीज़न के अकॉर्डिंग हमें इसको लेना चाहिए। एक्टिविटीज़ थोड़ी सी हम इसमें बढ़ा सकते हैं। और योग में पर्टिकुलरली वो योग जो कि हमारे पेल्विस की मसल्स की स्ट्रेचेबिलिटी को बढ़ाते हैं, वो हम इसमें इंक्लूड करते हैं, क्योंकि अभी जैसे ही ये तृतीय तिमाही कंप्लीट होगी तो ये लेबर में जाएगी पेशेंट, है ना, तो लेबर को असिस्ट करने के लिए भी इस टाइम पे कुछ आसन जो है हम इस टाइम पे प्रिस्क्राइब करते हैं।
डॉक्टर, कई बार जब प्रसव की जो सिग्नल्स हैं, जो पीड़ा से पहले के जो सिग्नल्स हैं, उनको महिला एक समझ नहीं पाती। तो तीसरी तिमाही के अंत में किस तरह से महिलाओं को, क्योंकि अब तक सिम्टम्स अलग रहते हैं, लेकिन जब समय नज़दीक आता है प्रसव का, तो उस वक्त जो सिम्टम्स होते हैं उनको कैसे पहचाने एक महिला?
हाँ बिल्कुल, ये बहुत एक इंपॉर्टेंट बात है। जैसे मैंने अभी बोला कि तृतीय तिमाही के लास्ट तक ना जो पेशेंट है ना उसको यहाँ पे एक पर्टिकुलर तकलीफ़ फील होती है, जैसे सांस लेने में प्रॉब्लम होती है। और जैसे ही लेबर का टाइम पास आता है, प्रसव का टाइम पास आता है, तो जो हेड है वो पेल्विस में एंटर करता है, उसको हम एंगेजमेंट बोलते हैं कि हेड अब पेल्विस में एंगेज कर गया। तो ये जो एक यहाँ पे जो एक सांस लेने में दिक्कत आ रही थी, ये प्रॉब्लम सडनली डिसअपियर हो जाते हैं। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट साइन है, जो सिम्टम है जो पेशेंट फील कर सकता है कि जब उसको सांस लेने में थोड़ा सा यहाँ पे हल्कापन लगता है, तो दैट मीन्स कि अब जो लेबर है वो आने वाला है। इसके अलावा अगर हम पर्टिकुलरली भी लेबर स्टार्ट ही हो गए इसकी अगर हम बात करें तो जो हल्का हल्का दर्द पहले रह रहा था, अब जो पेट है, जो गर्भाशय है, अब वो धीरे धीरे सिकुड़ना शुरू होता है, वो थोड़ा सा टाइट होना शुरू हो जाता है और ये जो दर्द एक पर्टिकुलर इंटरवल पे आनी शुरू हो जाती है। और एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना है कि अगर इस दौरान आ, किसी भी तरह की ब्लीडिंग या स्पॉटिंग अगर जो पेशेंट को फील होती है तो बिना समय गवाए उसी समय जो है वो हॉस्पिटल में जाके अपने आप को चेक करवाने की ज़रूरत है। स्पेशली अगर एमनियोटिक फ्लूइड अगर रप्चर होता है, अगर किसी भी तरह का एकदम से तरल पदार्थ एकदम से योनि से निकलता है, तो ये सारे लक्षण हैं कि अब आने वाला जो समय है उसमें प्रसव हो सकता है। तो इन चीज़ों का स्पेशल ध्यान रखने की ज़रूरत है।
बिल्कुल, प्रसव से पहले एक महिला को मानसिक, आध्यात्मिक रूप से किस तरह से अपने आप को तैयार रखना चाहिए, क्योंकि अब एक कष्ट और एक सुखद अनुभव दोनों की अनुभूति होने वाली है। तो ऐसे में एक महिला के शरीर में बहुत तरह के उतार चढ़ाव आते हैं, सबसे ज़्यादा चुनौती वाला वक्त कहीं ना कहीं यही माना जाएगा। ऐसे में एक शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से, आध्यात्मिक रूप से महिला को किस तरह से तैयार रहना चाहिए और गर्भिणी परिचर्या में इसका जिक्र किस तरह से किया गया है?
देखिए, अगर हम शारीरिक रूप से तैयारी की बात करें तो ये पूरी गर्भिणी परिचर्या इसी के ऊपर ही डिपेंडेंट है। मतलब जो भी डाइट बताई गई है, जो भी पेल्विक एक्सरसाइजेस बताई गई हैं, वो सारी शारीरिक रूप से ही एक तरीके से बॉडी को प्रिपेयर कर रही हैं। और अगर हम आध्यात्मिक रूप से या अगर हम इमोशनली बोलें तो इस टाइम पे जैसे मैंने बताया कि पॉजिटिव थॉट्स का होना बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि जो हमारे इस टाइम पे विचार होते हैं उसका सीधा असर जो है वो बच्चे पे पड़ता है। और एक चीज़ इसमें मैं इंपॉर्टेंटली बोलना चाहूँगी कि जैसे अच्छा लिटरेचर और अच्छी बुक्स, साथ में अच्छे टीवी के प्रोग्राम ज़रूर देखने चाहिए, क्योंकि होता क्या है कि अगर खाली समय में जो भी जो गर्भिणी है वो प्रोग्राम्स देखती है, आ, कोई फाइट सीन्स हैं या कोई इमोशनल सीन्स हैं, तो वही सेम स्ट्रेस, वही सेम एंजाइटी, वही सेम इमोशंस हम अपने अंदर भी फील कर रहे होते हैं। तो उस टाइम के जो नेगेटिव न्यूरोट्रांसमीटर्स हैं, जो नेगेटिव जो केमिकल्स हम बोल सकते हैं, तो हमारी बॉडी में भी सिक्रीट हो रहे होते हैं। चाहे अभी हम उस सिचुएशन में नहीं हैं, बट उसका जो इल इफेक्ट है वो हम इनडायरेक्टली अपने मन के द्वारा सोच के हम अपनी बॉडी में डाल रहे हैं और वही इफेक्ट आगे चल के ब्लड के थ्रू जो है वो बच्चे तक भी पहुंचता है। तो इसलिए मैं ये बोलूँगी कि पर्टिकुलरली अच्छी एक्टिविटीज़ में एंगेज करना बहुत ज़रूरी है। पॉजिटिव लिटरेचर, आप जिस भी धर्म को मानते हो, आप अपने जो धार्मिक ग्रंथ हैं आप वो पढ़ सकते हो। और स्पेशली एक एंजाइटी तो होती ही है जब ये पूरा टाइम फेज़ ख़त्म होने वाला होता है कि डिलीवरी नॉर्मल होगी या सिजेरियन करना पड़ेगा, घर से कोई हेल्प आएगी या नहीं। तो कई बार ये देखा जाता है कि पूरे नौ महीने में तो गर्भिणी ठीक रहती है, बट लास्ट के टाइम पे आके कई बार एंजाइटी के कारण या कई बार पेशेंट हाइपरटेंसिव हो जाती है, है ना, उसका बीपी बढ़ना शुरू हो जाता है और इवन कई बार एक कंडीशन इतनी ज़्यादा सीवियर हो जाती है कि उसका अल्टीमेटली सिजेरियन करना पड़ता है। इस टाइम पे योग बहुत अच्छी भूमिका निभाता है। जो मैं अभी प्राणायाम की बात कर रही थी, जो ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। योग में क्रिया होती है त्राटक।
त्राटक का मतलब ये है कि जैसे हम एक शांत कमरे में बैठ के एक पर्टिकुलर जगह पे फोकस करते हैं, वो चाहे ये भी हो सकता है कि आप मंदिर में बैठ के आप एक दिया जला लो और उसकी लौ की तरफ टकाटक एक ही बार में देखते रहिए, या कोई पर्टिकुलर दीवार पे एक पॉइंट बना के आप उस, उसकी तरफ देख सकते हो। तो ये बेसिकली सारी कामनेस को प्रमोट करती हैं, तो ये सारी चीज़ों में इंडल्ज रहना चाहिए।
बिल्कुल। अ, क्या गर्भिणी परिचर्या में अ, प्रसव के बाद और शिशु की जो देखभाल है उसको लेकर भी जानकारी दी गई है?
आ, बिल्कुल, प्रसव के बाद का जो समय है ना उसको सूतिका अवस्था बोला जाता है, है ना। तो ये सूतिका अवस्था बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि ये एक जैसे अभी आप बोल, बोल रहे हो कि नई चुनौतियाँ रहती हैं। एक तो फिज़िकली जो फीमेल की बॉडी है वो बिल्कुल थका थक चुकी होती है, उसका नर्वस सिस्टम, उसका मस्कुलर सिस्टम है ना, वो थक चुका होता है। और एक जो अभी बिल्कुल नवजात शिशु पैदा हुआ है उसको उसकी देखभाल की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी पूरी होती है। तो इसके लिए आयुर्वेद में सूतिका परिचर्या के बारे में बताया गया है और ये बहुत ही साइंटिफिक चीज़ है। और आजकल अगर हम देखें तो हम इसको एक अलग नज़रिए से देखते हैं, बट क्योंकि आयुर्वेद तो एक जीवन जीने की शैली है हमारी, अगर हम अपनी ट्रेडिशनल रूट्स को देखें तो ये सारी चीज़ें हमारी दिनचर्या में हमारी दादी, हमारी नानी रूटीन में इसको यूज़ करती थी। बट आजकल फैमिलीज़ न्यूक्लियर हो गई हैं, साथ में सलाह देने वाले बुज़ुर्ग नहीं हैं, तो हम इसको पर्टिकुलर उस तरीके से देखते हैं। बट पहले तो इसको रूटीनली फॉलो किया जाता था। आ, सबसे मेन तो है आइसोलेशन, मतलब कि जैसे ही डिलीवरी होती है तो उसके कमरे में जैसे वो आ, जैसे हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होके आती है तो आइसोलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। आइसोलेशन मतलब कि बाहर से जो विजिटर्स आ रहे हैं उनका डायरेक्ट कांटेक्ट इमीडिएटली उस लेडी के साथ नहीं होना चाहिए। और आइसोलेशन की इम्पोर्टेंस अभी हम सब कोविड के बाद तो हम अच्छे से जानते ही हैं। उसके बाद जो रहने का कमरा है वो एकदम वेल वेंटिलेटेड, एयरी होना चाहिए, नीट एंड क्लीन होना चाहिए। आयुर्वेद में फ्यूमिगेशन के बारे में भी बताया गया है। जैसे कुछ ड्रग्स हैं जिनको हम रक्षोघ्न ड्रग्स बोलते हैं, जैसे कि हींग है, सरसों के दाने हैं, या फिर राई है, नीम है, इन सबको जला के जो उसका धुआँ है वो भी अच्छा माना गया है। बेसिकली क्या है कि डिसइनफेक्ट हमने इसमें करना है। और जस्ट आफ्टर डिलीवरी पटबंधन, ये आपने देखा भी होगा, बहुत सारे घरों में करते भी हैं। डिलीवरी के बाद पेट पे अच्छे से ऑयल की मसाज करके एक चौड़े कपड़े से पेट को बांध देते हैं। तो ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है और आयुर्वेद में बहुत अच्छे से इसको बताया गया है। ये इन्वॉल्यूशन में हेल्प करती हैं, क्योंकि अब क्या है कि यूट्रस एक तरीके से खाली हो गया है, इतना बड़ा साइज़ में बड़ा था, अब वो धीरे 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 रिवर्ट करके फिर से एक पेल्विक ऑर्गन बनने वाला है। तो ये सारी एक्टिविटीज़ उसमें भी हेल्प करती हैं, जिससे आगे चल के वेट गेन है या जो एब्डोमिनल वॉल्स जो हैं वो लैक्स हो जाती हैं, तो वो कहीं किसी हद तक हम इसको सबको रोक सकते हैं।
यानी कि कहीं ना कहीं महिला को वापस अपने स्वरूप में आने में मदद मिलती है।
बिल्कुल।
बिल्कुल। तो डॉक्टर साहब, आप हमारे कार्यक्रम में आई और आपने इतनी महत्वपूर्ण जानकारी आज हमारे दर्शकों के साथ साझा की। आपका कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद सोनाली जी।
तो दर्शकों, उम्मीद करते हैं संजीवनी का आज का ये भाग आप सभी को बेहद पसंद आया होगा। फिलहाल के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार।